नमस्कार। कक्षा दस, एक्सरसाइज सात पॉइंट एक, प्रश्न आठ है। Y का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए बिंदु P two comma minus three और Q दस कोमा वाई के बीच की दूरी दस मात्रक है। आइए बच्चों इस प्रश्न को करते हैं। देखिए प्रश्न बड़ा सिंपल है। एक बिंदु है P, एक बिंदु है Q। P के निर्देशांक हैं दो कोमा माइनस तीन, Q के निर्देशांक हैं दस कोमा वाई। इनके बीच की दूरी है दस मात्रक यानी दस इकाई। ठीक है बच्चों, ये इनके बीच की दूरी है। हमें y निकालना है तो बहुत आसान है ये प्रश्न। देखिए दूरी सूत्र के अनुसार दूरी बराबर under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। ठीक है बच्चों, तो देखिए दूरी कितनी है दस बराबर रूट एक्स टू दस माइनस दो, एक्स टू है दस, एक्स वन है दो, दस माइनस दो का whole square plus y two, y two है वाई माइनस ये है माइनस थ्री, इसका होल स्क्वायर। अब सबसे पहला काम यह है कि यहाँ तो रूट है, यहाँ रूट नहीं है, तो हम क्या करेंगे, दोनों साइडों का स्क्वायर कर देंगे बच्चों। स्क्वायर क्यों करना है बच्चों, ताकि ये रूट हट जाए। देखिए अब हम यहाँ लिखेंगे स्क्वायरिंग, पूरा लिख लो स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। हिंदी में लिख सकते हो दोनों साइडों का वर्ग करने पर। दस का वर्ग हो जाएगा सौ, दस गुना दस सौ, रूट का वर्ग हो जाएगा, रूट कट जाएगा। ठीक है, यहाँ इसका वर्ग नहीं लगा देना, रूट है, रूट का वर्ग होता है, रूट कट जाएगा। बाकी बचा दस माइनस दो आठ, आठ का स्क्वायर होता है चौंसठ, प्लस ये बन गया y minus into minus plus three का होल स्क्वायर। चौंसठ इसके साथ प्लस हो रहा है, उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, सौ माइनस चौंसठ बराबर यहाँ आ गया a plus b whole square, वो होता है a square plus two a b, two into a two y into three six y plus three का स्क्वायर होता है नाइन।
सौ माइनस चौंसठ हो गया छत्तीस बराबर वाई स्क्वायर प्लस छः वाई प्लस नौ। ठीक है बच्चों, छत्तीस को भी उधर ले जाइए, ज़ीरो, यहाँ बन गया वाई स्क्वायर प्लस छः वाई प्लस नौ है, ये है प्लस छत्तीस, उधर आके हो जाएगा माइनस, तो ये बन जाएगा प्लस नौ माइनस छत्तीस। तो हमारे पास जो समीकरण आएगी वो आएगी वाई स्क्वायर प्लस छः वाई प्लस माइनस माइनस छत्तीस में से नौ गए सत्ताईस, साथ में साइन बड़ी रकम का माइनस बराबर ज़ीरो। ये हमारे पास एक समीकरण बन गई है, हमने इसे हल करना है। ठीक है बच्चों, इसको हल करने से हमारे पास y की वैल्यू आएगी। तो आइए देखते हैं, माइनस तेईस को एक से गुना किया तो हमारे पास आ गया माइनस तेईस, और हमें पता है कि हम इसके फिर फैक्टर देखते हैं माइनस तेईस के, एक गुना सताईस, तीन गुना नौ, और कोई सताईस का फैक्टर नहीं होता। तो इन दोनों में से किसको प्लस या माइनस करके बीच वाली रकम छः बनेगी, देखिए नौ और तीन को माइनस करके बनेगी, तो वाई स्क्वायर, इन दोनों के साथ ये जोड़ा लिया हमने, इसको काट दिया, ये दो जोड़ा लिया, दोनों के साथ वाई लगा दो, तीन वाई नौ वाई माइनस तेईस बराबर ज़ीरो। अब दोनों में से किसके साथ प्लस और किसके साथ माइनस आएगा, देखिए यहाँ प्लस का निशान है, तो इन दोनों में से बड़ी रकम के साथ प्लस आ जाएगा, छोटी के साथ माइनस। अब हम इसे आगे हल करेंगे, y common, यहाँ से बचा y माइनस तीन वाई में से y common, बाकी बचा तीन, इन दोनों में से नौ कॉमन, यहाँ से बच गया y, नौ बाहर कॉमन हो गया तो बाकी बच गया y, सत्ताईस को नौ से भाग किया तो बाकी बचा तीन बराबर ज़ीरो, y minus तीन वाई माइनस तीन कॉमन, इस पूरे में से y minus तीन बाहर चला गया तो बाकी बच गया y, इस पूरे में से y minus तीन बाहर चला गया तो बाकी बच गया प्लस नौ बराबर ज़ीरो। दो ब्रैकेटों को गुना करके ज़ीरो आ रहा है, इसका मतलब या तो पहली ब्रैकेट ज़ीरो के बराबर है या दूसरी ब्रैकेट ज़ीरो के बराबर है। यहाँ से y आ गया माइनस तीन उधर आके प्लस तीन, और यहाँ से y आ गया प्लस नौ उधर आके माइनस नौ, इसका मतलब y के दो मान आ गए। ठीक है, तो y के दो मान आ गए, इन दोनों मानों की वजह से के कारण ही यह दूरी दस मात्रक आई है। इसका अर्थ है हमें क्या पूछा गया था, y का वह मान ज्ञात कीजिए, तो y के दो मान है, y तीन भी हो सकता है और y minus नौ भी हो सकता है। आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा, और यदि आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया है तो इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाकी प्रश्नों को भी समझिए। धन्यवाद।